हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ankush Sharma और आप लोग देख रहे हैं मेरी एक और नई वीडियो। अगर आप लोग दिल्ली एनसीआर से हैं तो प्लीज़ ये वीडियो पूरी देखना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक बुरी खबर देना चाहता हूँ कि दो और नए चालान आ गए हैं दिल्ली में, और ये चालान वेस्ट दिल्ली से सबसे पहले लागू किए गए हैं और 13 जनवरी से इन पे चालान करना और लोगों को रुकवाना स्टार्ट हो चुका है। इसमें सबसे पहला जो चालान है वो है बाइक के रियर व्यू मिरर्स का। अगर आप बाइक या टू व्हीलर या कोई भी स्कूटर वगैरह आपके पास है और उसमें अगर रियर व्यू मिरर आपने नहीं लगवा रखा है तो आपको रुकवाया जाएगा और 100% आपका चालान हो सकता है। और जो चालान होगा वो लगभग 1000 रुपये तक मैक्सिमम आपका चालान किया जा सकता है ऑन the spot. और जो दूसरा चालान है वो है कार्स वालों से रिलेटेड, या जो भी आपके कार के ओनर्स हैं या जो खुद अपनी पर्सनल कार या पैसेंजर कार ड्राइव करते हैं, उन पे जो रियर सीट पे जो भी पैसेंजर या उनका कोई भी फैमिली मेम्बर बैठता है तो उसको भी सीट बेल्ट लगाना कंपलसरी किया गया है। जैसा कि आपको पता है कि पहले रूल था कि जो फ्रंट सीट्स पे बंदे बैठते हैं उनको ही सीट बेल्ट लगाना मतलब मैंडेटरी होता है, बट अब रियर सीट्स पे भी मैंडेटरी कर दिया गया है। और अगर आप सीट बेल्ट नहीं लगाए हुए पकड़े जाएंगे तो 100% आपको रुकवाया जाएगा और चालान भी हो सकता है कुछ केस में। वो बाकी आपके बात करने के उस पे है, कई लोग बात भी करा देते हैं <laughs> पर चालान फिर भी चालान से बचें और पीछे सीट बेल्ट लगा के चलें। और अगर आपकी बाइक में रियर व्यू मिरर्स नहीं है, आपके टू व्हीलर में रियर व्यू मिरर्स नहीं है तो इंस्टॉल कर लें। मैंने भी आज ही इंस्टॉल कर लिए हैं दोबारा से ढूंढ ढांड के। तो ये थी आज की वीडियो, और आप अपने कमेंट्स ज़रूर बताना, कमेंट्स में व्यूज़ आप ज़रूर देना कि आपको कैसा मतलब फ़ील होता है कि जब ऐसी छोटी छोटी बातों पे चालान कटते हैं। और पुलिस की और पब्लिक की लड़ाई की तो बहुत सारी न्यूज़ और वीडियोज़ आती रहती हैं। तो ये थी आज की वीडियो। बाकी मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और ये वीडियो अपने जितने भी फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स हैं उनके साथ शेयर करें ताकि उनका चालान, ये नया चालान कटने से बच सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।